हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। इस साल रमा एकादशी का व्रत 28 अक्टूबर को रखा जाएगा। इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा की जाती है, साथ में व्रत कथा पढ़ी जाती है। रमा एकादशी की व्रत कथा इस प्रकार है। एक बार सत्यवादी राजा मुचकुंद की एक पुत्री थी, जिसका नाम चंद्रभागा था। चंद्रभागा का विवाह राजा के एक पुत्र शोभन से हुआ। राजा मुचकुंद हर साल एकादशी का व्रत रखते थे। राजा के अलावा उनके राज्य के सभी लोग भी इस व्रत को बड़े ही भाव के साथ रखते थे। चंद्रभागा के पति शोभन का शरीर काफी कमजोर था, लेकिन उसने भी एकादशी का व्रत बहुत ही श्रद्धा के साथ रखा। एक दिन शोभन ससुराल में था। एकादशी आई। मुचकुंद राजा के राज्य भर में ऐलान करा दिया कि आज प्रजा के सभी लोग उपवास करेंगे। उसने भी कहा कि हाथी, घोड़ा और ऊंट को भी आज अन्न नहीं दिया जाएगा। राजकुमार शोभन यह सुनकर बड़े ही दुखी हुए। कहा कि मैं उपवास तो कर लेता, लेकिन मैं इतना कमजोर हूँ जिसके करने से निश्चय ही मृत्यु हो जाएगी। लेकिन फिर भी उन्होंने उपवास रखा और उपवास के चलते वह इस दुनिया को छोड़कर चला गया। इस तरह से मृत्यु को प्राप्त हुआ, जिसको देखकर उसकी पत्नी शोभन बहुत ही दुखी हुई, लेकिन वह अपने व्रत का पालन करती रही। इस तरह से मृत्यु के बाद चंद्रभागा अपने पति के राजमहल में ही आ गई। वहां पर रहकर पूजा पाठ में लीन हो गई। एक दिन मुचकुंद राजा के नगर का एक साधु वहीं पहुंचा जहां चंद्रभागा का पति राज करता था। साधु ने उससे पूछा कि इतना पुण्य कैसे मिला। इस पर शोभन ने सारी कहानी बताई। शोभन ने साधु से कहा, यह राज अभी अध्रुव है, इसे ध्रुव करने की शक्ति मेरी पत्नी में है। साधु ने वापस आकर चंद्रभागा को सारी कहानी बताई। यह सुनकर चंद्रभागा को बहुत ही प्रसन्नता हुई और वो भी शोभन से मिलने के लिए गई। चंद्रभागा शोभन को सारी बात बताता है, जिसके बाद दोनों खुशी खुशी रहने लगते हैं। चंद्रभागा के पति शोभन को रमा एकादशी के व्रत करने मात्र से आजीवन सुखी रहने वाला राज्य मिला। और यदि कोई इस कहानी को सुनते हैं, कहते हैं और पढ़ते हैं तो उन्हें भी इस जीवन के सारे सुख मिलते हैं और मृत्यु के बाद वैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। आशा है आपको भी रमा एकादशी की यह व्रत कथा अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान अवश्य लिखें।